हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉब में NCRT से लगातार वेकंसी जारी हो ही रही है जितनी भी पर्मानेंट कॉंट्रेक्ट बेस पर वेकंसी आई सबी आप लोगों के साथ शेयर की गई पिछले वीडियो आप जरूर देखें हो सकता है आपकी वेकंसी उसमें रही हो अभी चार और नए नोटिस जारी किये गए हैं सितंबर महा के जिसमें आयू 45 यर है सेलरी जो है इसमें बहुत सारे पतों बेर वेकंसी है तो अलग-अलग सेलरी है तो मिनीमम जो है 35,000 से लेकर मैक्जिमम वन लैक तक सेलरी रहने वाली है कोई परिक्षा नहीं देनी है केवल इंटर्व्यू की बेस पर सेलेक्शन रहेगा आवेदन जो प्रारूप है उसको आपको डाउन्लोड करके फिल करना है और इंटर्व्यू के समय लेकर जाना है ठीक है कहीं पर भी भेजना नहीं है निश्रुल कावेदन करना है कोई फीज नहीं देनी है किसी भी पोस्ट के लिए चलिए देख लेते हैं सबसे पहले आप लोगों को ओफिशल वेबसाइट पर यहां वेकेंसी में आप लोगों को सारी वेकेंसी नजर आएगी लगातार जो है वेकेंसी जारी होई रही है यह पूरे पांच विज्यापन है जो इसी महा के है सितंबर महा के इसमें 9 सितंबर 2024 का प्रारंबिक सिक्षा विभाग से एक विज्यापन एक विज्यापन जो की 12 सितंबर 2024 का है सैक्षिक मनो विज्यान एवं सिक्षा आधार विभाग से तीसरा विज्यापन जो की योजना ए सितंबर पर डिवीजन ओफ एजूकेशन एजूकेशनल किट से 6 सितंबर 2014 का है किसी में कोई परिक्षा नहीं देनी आप लोगों को केवल इंटर्व्यू के बेस पर सेलेक्शन रहेगा और कोई फीस नहीं देनी है ठीक है अब चलिए देख लेते हैं कैसे जो है यहां पर एजूकेशन में होनी चाहिए और इसमें 3 साल का अनुभव जो है आपका इस फील्ड में रहा हो ठीक है चाहे वह पढ़ाने कर रहा हो चाहे कोई प्रोजेक्ट कर रहा हो या कोई भी प्रोग्राम से संबंदित हो desirable qualification जो है वो जरूरी नहीं है तो इसे आप छोड़ दें ब उनकी जो है इसमें आयू सीमा में छूट रहेगी सेलरी आप देख सकते हैं 80,000 से लेकर 1,00,000 तक जो है इसमें सेलरी रहने वाली है अभी इंटर्व्यू की डेट देख लें एक अक्टूबर 2024 है 11 वजे इंटर्व्यू रहेगा जगे देख लें आप Department of Elementary Education 4th floor room number 406 ZV Paint Block NCRT सिरी अरविंदो मार्क न्यू डेली तो यह वेकेंसी में जो जॉब लोकेशन रहेगी आपकी डेली रहेगी ठीक है अब दूसरा आप लोगों को दिखा देती हूं सेक्षिक मनोविज्यान सिक्षाधार विभाग से है 12 सितंबर का और JPF का पद है number of post एक है master degree psychology में या education में या sociology में या human development में या social work में या फिर इन ही से संबन्दित अगर कोई सी field में आपने master degree किया है 55% marks आपके हो नहीं चाहिए general category के हैं अगर आप ठीक है relaxation जो है आपका qualification में government of India norms के according रहेगा इसी तरीके सायू सीवा में भी चूट रहेगी 40 वर्स जो है general category किये है junior project fellow का पद है तो इसमें without net के के वल master degree के बेस पर 35,000 पर मंत salary रहेगी अगर आपने nat PhD किया है तो salary आपकी इसमें plus 2,000 37,000 पर मंत रहने वाली है इसमें interview की date 26 नंबर है और जगे है GB paint block 5th floor room no.515 application form आपको नीचे जो है इसमें मिल जाएगा और आपको क्या करना है अगर application form आपको किसी advertisement में नहीं मिलता है तो अपना bio data जो है ready करके अपने original document के साथ में इस जगे पर पहुँच जाएं दिये गए समय पर तीसरा notification जो की username अनुविक्षन प्रभार का है और इसमें 21 सितंबर को आपका skill test रहेगा पद का नाम है DTP operator इसमें graduation आपकी इस field में होनी चाहिए या फिर आपकी 12th अगर आपके पास 12th certificate है और diploma है आपके पास desktop publishing में एक साल का ठीक है और तीन साल का अनुवव इसमें 35,000 पर मन salary रहेगी और 45 वर्स इसमें उम्र है एक और पद है ग्राफिक डिजाइनर का तो ललित कला अनुप्युक्त कला में इस नातक या फिर computer application में इस नातक डिग्री है अनुवव सभी में चाहिए तीन साल का अनुवव इसमें भी मांग रहे हैं 45 वियर है इसमें age limit और इसमें salary जो है 50,000 पर मनत है यह सभी vacancy सभी contract based पर है ठीक है लास्ट देख लेते हैं फोर्थ नंबर का जो notification है senior research associate का है mathematics में 18 सितंबर 2024 को interview रहेगा master degree आपकी इसमें चाहिए math में 55% marks के साथ में net होना चाहिए और दो साल का teaching experience या फिर research में आपका होना चाहिए अनुभव एस वही है 45 year तक के candidate आविदन कर सकते हैं आई उसी वह में चूट रहेगी इसमें 35,000 पर मनत है और net या PSD आपका qualify होना चाहिए 18 सितंबर 2024 जगे है DEK NCRT स्री अरविंदो मार्क New Delhi 110016 ठीक है तो यहाँ पर application forms अभी में आपको नीचे मिल जाएगा बाकी आप लोगों को link जरूर शियर किया जाएगा इस वीडियो के नीचे description box में जिस भी की वेकेंसी के लिए आप आविदन करना चाहेंगे पूरा notification पढ़े और उसके बाद आविदन करें यह official website है इसमें जो है यहाँ पर announcement section में वेकेंसी पर आपको जाना है और इसमें project staff में आपको पांचों वेकेंसी मिल जाएगी पिलेंगे next वीडियो में थैंक यू